वहीं बिहार में कोरोना टेस्टिंग में गड़बड़ी सामने आने के बाद बिहार सरकार की भारी फजीहत हो रही है। इसी बीच तेजस्वी ने ट्वीट कर सरकार पर हमला बोला है। तेजस्वी ने ट्वीट कर कहा कि बिहार में कोरोना घोटाला अरबों का है। जांच कराने वाले का नाम फर्जी, मोबाइल नंबर जीरो, पता और उम्र भी जीरो है। उन्होंने कहा कि सीएम घोटाला करने वालों से ही घोटाले की जांच करवाकर चंद घंटों में क्लीन चिट दिलवा रहे हैं। वहीं RJD के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह पर हसनपुर विधायक तेज प्रताप यादव के हमले के बाद से बिहार में सियासी सरगर्मी बढ़ गई है। आपको बता दें कि सत्ता पक्ष के नेता लगातार तेज प्रताप यादव पर निशाना साध रहे हैं। इसी कड़ी में BJP प्रदेश प्रवक्ता निखिल आनंद ने RJD प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह पर तेज प्रताप के हमले को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि तेज प्रताप तो बस बहाना है, असली बात RJD के वरिष्ठ नेताओं को ठिकाना लगाना है।
देखिए, तेज प्रताप तो एक बहाना है, असली बात RJD के वरिष्ठ नेताओं को ठिकाना लगाना है। RJD मूलतः परिवार की पार्टी है। समाजवाद का संकल्प लेकर राजनीति कर रहे लोग जो RJD में हैं, वो निश्चित तौर पर उपेक्षित और अफसोस की स्थिति में है। RJD के तमाम वरिष्ठ नेता, चाहे शिवानंद तिवारी हों, अब्दुल बारी सिद्दीकी हों या जगता बाबू हों, जिस तरीके से बार-बार उनको अपमानित किया जा रहा है।
वहीं RJD के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह पर तेज प्रताप यादव के हमले के बाद बिहार में सियासत शुरू हो गई है। JDU और BJP नेताओं ने कहा कि जानबूझकर पार्टी के बुजुर्ग नेताओं को अपमानित किया जा रहा है। तो वहीं कांग्रेस ने RJD का बचाव करते हुए कहा कि ये उनका इंटरनल मामला है। जगदानंद सिंह RJD के वरिष्ठ नेता हैं। तेज प्रताप यादव के बयान पर JDU नेता नीरज कुमार ने कहा कि RJD में सीनियर नेताओं के अपमान पर तेजस्वी और लालू यादव चुप क्यों हैं। उन्होंने कहा कि जगदानंद को तेज प्रताप ने हैसियत बताई। ऐसे में RJD के बुजुर्ग नेता हार्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स के संपर्क में रहे।